वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका RO ARO की सामान्य हिंदी की क्लास में, जनरल हिंदी क्लास में। और हिंदी की क्लास में जो टॉपिक हम लोग पढ़ रहे हैं वो है vilom shabd. ये इसकी दूसरी क्लास है, इससे पहले मैं एक क्लास ऑलरेडी इसकी ले चुका हूँ। तो अच्छे से हिंदी को पढ़ने के लिए आज ही इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए भैया। पूरा का पूरा हिंदी हम यहाँ कवर कराएंगे, बिल्कुल स्टैंडर्ड फॉर्म में। प्री और मेंस के लिए एक साथ तैयारी करेंगे ताकि आपको मेंस में जीएस को पढ़ने के लिए, ऐसे को पढ़ने के लिए समय पर्याप्त मिल जाए, हिंदी में आपको समय खर्च ना करना पड़े। तो चलिए बिना किसी देरी के जल्दी से इसको शुरू करते हैं, ठीक है। चलिए, तो इस सीरीज को आज हमें यहाँ पर पढ़ना है। चलिए, एक तरफ शब्द दिया हुआ है, सामने उसका विलोम दिया हुआ है, तो दोनों देखेंगे। अति का विलोम होता है साथियों न्यून, ठीक है। अगाड़ी का विलोम होता है पिछाड़ी, आगे मतलब आगे का, पिछाड़ी मतलब अगाड़ी मतलब आगे का, पिछाड़ी मतलब पीछे का, आप लोग जानते हैं। अंगीकार का अर्थ होता, अंगीकार का विलोम होता है अनंगीकार। अंधेरे का उजाला होता है, अंतिम का होता है, चाहे तो आरंभिक कह लो या कह लो अनंतिम। अनंतिम, देखिए शब्दों को सही बोलना आना चाहिए। ये मैं बात हिंदी में जब ऑफलाइन क्लास लेता हूँ तब मैं ज़रूर बताता हूँ, जीएस में भी बताता हूँ कि अगर आप हिंदी को सही बोलोगे नहीं तो फिर आप हिंदी को सही लिख भी नहीं पाओगे, ये बात तय है। क्योंकि आप हिंदी को सही बोलेंगे नहीं तो फिर आप हिंदी को सही लिखेंगे कैसे। अब बहुत सारे लोग कुछ शब्द गलत बोलते हैं, जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताता हूँ। बहुत सारे लोग एक शब्द बोलते हैं क्या, शमशान। अब एक बार बताओ, आप शमशान बोलोगे तो शमशान ऐसे ही तो लिखा जाएगा, ऐसे ही लिखा जाएगा ना। आपने क्या बोला, शमशान, तो शमशान लिखा है, शमशान लिखा तो है, क्या प्रॉब्लम है। लेकिन पेपर में जब इसकी सही वर्तनी आएगी और आप बोलेंगे इसको गलत, तो फिर आप सही करने में दिक्कत कर सकते हैं। एक्चुअल में इसकी सही वर्तनी शमशान नहीं है, इसकी हिंदी में जो सही वर्तनी है, इसको सही बोलने का जो तरीका है वो है श्मशान। ध्यान रखना, शमशान कुछ नहीं होता है, बोल देते हैं लोग सामान्य भाषा में, बट जो सही शब्द है वो है श्मशान। ध्यान रखना, श्मशान सही शब्द है, शमशान नाम का कोई शब्द नहीं है। अब इसको इश्म ही तो पढ़ा जाएगा, आधा शाह है तो श्मशान, तो श्मशान है साथियों। लेकिन हम बोलते क्या है, शमशान बोलते हैं। पेपर में हिंदी में सवाल आएगा आपके RO ARO में कि शमशान की सही वर्तनी है, तो हो सकता है आप जो है शमशान बोलते हो तो शमशान ही लगाया हो, पेपर में गलत करे आओगे। तो इस चीज़ का आपको विशेष ध्यान रखना है कि हिंदी में आपको सही बोलना है। अब जैसे हम लोग देखते हैं आजकल का ट्रेंड क्या है, कि लोग अंग्रेजी में तो खूब जो है ध्यान देते हैं कि अंग्रेजी हमसे जो है वेडनेसडे ना बोला जाए, वेनसडे बोला जाए। आपने देखा होगा, चलता है, खूब चलता है, लोग वीडियो भी बनाते हैं इस पर दुनिया भर के, भैया अंग्रेजी एकदम सही बोलो। लेकिन भाई हिंदी में आप अगर गलत बोल रहे हो, हिंदुस्तान में रह करके, भारत में रह करके, उत्तर प्रदेश में रह करके, तो बिल्कुल आपको शर्म से कहीं डूब मरना चाहिए। बिल्कुल आपको ज़िंदा रहने का कोई हक नहीं है कि आप हिंदी आप गलत करो, हिंदी गलत बोलो। एक बार को अंग्रेजी गलत बोल दो चल जाएगा, कोई इतना मुश्किल नहीं है यार, क्योंकि हमारी अंग्रेजी मातृभाषा नहीं है, लेकिन हिंदी तो मातृभाषा है। आप उसको गलत करोगे तो निश्चित रूप से या बहुत बहुत ज़्यादा ही कुछ ऐसा ख़राब काम कर रहे हैं जो आपको नहीं करना चाहिए। तो लोग अंग्रेजी सही बोलने पर खूब जोर देते हैं कि अंग्रेजी हम सही बोलें भैया, मतलब समाज में स्टैंडर्ड मेंटेन हो हमारा, लेकिन हिंदी को गलत बोलने में उन्हें गर्व महसूस होता है कि भैया इन्हें हिंदी नहीं आती, अंग्रेजी जानते हैं। तो फिलहाल ऐसे लाड मैकाले की औलादों को मैं क्या ही बोलूँ, लेकिन चलिए ठीक है, कोई बात नहीं। मेरा काम आपको सही चीज़ बताना है जो मैं आपको बताऊँगा, बाकी आपकी इच्छा है। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अकर्मक का देखिए सकर्मक, इसको हम पहले भी पढ़ चुके हैं। अक्षम का होता है सक्षम। अक्षम जो किसी काम को करने में, जो किसी काम को ना मतलब ना कर पाए वो अक्षम है, और जो काम को कर पाए वो सक्षम है, सीधी सी बात है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है अखंडनीय। अखंडनीय का मतलब होता है जिसके खंड ना हो सके वो अखंडनीय है, और जिसके खंड हो जाए वो खंडनीय है। अगवाड़ा का है पिछवाड़ा, ठीक है, सबको पता है। अटल का है डावाडोल या ढुलमुल। अटल का मतलब होता है जो अपनी जगह से बिल्कुल हिले ना, और डावाडोल या ढुलमुल का मतलब है जो भैया जिसका कोई पता नहीं है, कभी भी कुछ भी कर सकता है। अग्र का उल्टा पश्च है, अपेक्षा का उपेक्षा है। देखिए अपेक्षा का उपेक्षा आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अपेक्षा का मतलब है कि आपको किसी से कोई उम्मीद है, और अपे-, और उपेक्षा का मतलब हुआ कि आपको कोई इग्नोर कर रहा है, तो ये उपेक्षा है, आपके ध्यान रखना। अपेक्षा का उल्टा अपेक्षा उपेक्षा होता है, पेपर में कई बार आया है। अपकार का उल्टा उपकार होता है, ठीक है, ध्यान रखना। सजल का उल्टा होता है निर्जल। सजल का मतलब है जल के साथ, और निर्जल का मतलब है जल के बिना। हिंदुओं में, सनातनियों में एक एकादशी आती है, निर्जला एकादशी, महिलाएं व्रत रहती हैं बिना पानी के, और अभी तो आने वाला है करवा चौथ, तो वो भी एक प्रकार का निर्जला व्रत ही है जिसमें बिना जल के महिलाएं व्रत रखती हैं। अधूरा का उल्टा होता है पूरा, असली का उल्टा होता है नकली, अल्पसंख्यक का उल्टा होता है बहुसंख्यक, अनुयायी का उल्टा होता है विरोधी, अनुभवी का उल्टा होता है अनुभवहीन, अनुग्रह का उल्टा होता है साथियों विग्रह। अनुग्रह का मतलब है जुड़ना, विग्रह का मतलब है अलग होना। अनुकूल का उल्टा प्रतिकूल पढ़ चुके हैं। अदृश्य का उल्टा दृश्य, अदृश्य जो दिखाई ना दे, दृश्य जो दिखाई दे। अधिक का उल्टा होता है न्यून, अल्प या थोड़ा, जानते हैं हम लोग, पढ़ चुके हैं। अधिकारी का उल्टा होता है अनधिकारी, ठीक है, अनधिकारी, ध्यान रखना। अधिगम्य का मतलब होता है अनधिगम्य।
ठीक, अधीन का उल्टा होता है अनाधीन या स्वतंत्र। अधीन आप किसी गुलाम हैं और स्वतंत्र मतलब फ्री हैं। अनाजी का उल्टा होता है फलाहारी। अनाजी का मतलब क्या होता है? जो अन्न का सेवन करता है वो अनाजी है, और जो फलों का, जो अन्न का सेवन नहीं करता, फलों का करता है वो फलाहारी है। अनिवार्य का उल्टा होता है साथियों निवार्य, याद रखना। अर्पण का उल्टा होता है ग्रहण। अर्पण मतलब किसी को दे देना और ग्रहण मतलब ले लेना। ठीक है, ये ग्रहण चंद्र ग्रहण सूर्य ग्रहण वाला नहीं है, ये भी ध्यान रखना। ये ग्रहण का मतलब है लेना, खाना ग्रहण करना, इस तरीके से। अल्पकालीन का होता है साथियों दीर्घकालीन, अल्पायु का होता है दीर्घायु, अवनत का होता है उन्नत, याद रखना। अवनत का उल्टा क्या है? उन्नत है। अवलंबित का है अनवलंबित, ठीक है, अनवलंबित इसका उल्टा होता है, ठीक, याद रखेंगे। तो ये हुआ आज का हमारा छोटा सा वीडियो जिसमें हमने जाना कि आखिरकार ये हमारा पहला पेज हमारा ख़त्म हुआ, पहला पहला पेज खत्म हुआ। इस तरीके से सोलह पेज हैं, छोटे छोटे वीडियोस बना करके हम इस पूरे vilom shabd को समाप्त कर लेंगे और आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अच्छे से पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए। कोई भी शब्द इसमें अगर ना समझ में आए तो बेझिझक पूछ लेना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। मैं प्रॉपर उसकी एक्सप्लेनेशन कमेंट में आपको दे दूंगा। मिलते हैं अगली क्लास में साथियों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।